नमस्कार, मैं रुचि, आपका स्वागत है jansandesh times के साथ। उत्तर प्रदेश का उन्नाव जिला एक बार फिर चर्चा में है और वजह फिर एक बार बेटी पर हुआ जुर्म है। जिस उन्नाव में बहुचर्चित दुष्कर्म कांड में विधायक कुलदीप सिंह सेंगर को लेकर भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह घिरी थी, अब उसी उन्नाव में समाजवादी पार्टी के एक नेता और पूर्व मंत्री के बेटे की करतूत ने चुनाव के बीच अखिलेश की पार्टी को असहज कर दिया है। आरोप है कि सपा सरकार में राज्यमंत्री रहे स्वर्गवासी फतेहबहादुर सिंह के बेटे रजोल सिंह ने न सिर्फ एक दलित बेटी का अपहरण किया, बल्कि हत्या कर उसकी लाश को शौचालय के टैंक में दफना दिया। दो महीने बाद गुरुवार को लड़की की लाश मिलने पर सियासत तेज हो गई है। दरअसल उन्नाव सदर के कांसीराम कॉलोनी में रहने वाली एक युवती लापता हो गई थी और उसकी मां की शिकायत के बावजूद पुलिस अनदेखी कर रही थी। उसने सपा के पूर्व मंत्री स्वर्गवासी फतेहबहादुर सिंह के बेटे रजोल सिंह पर आरोप लगाए थे। कार्रवाई न होने पर बेटी की तलाश न होने से मायूस मां ने बीती 24 जनवरी को लखनऊ में सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की कार के सामने आत्मदाह का प्रयास किया था। इसके बाद मामला तूल पकड़ने पर सक्रिय हुई unnao police ने तथ्य जुटाने शुरू किए थे और फिर मुकदमा दर्ज करके आरोपित रजोल सिंह को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। कोर्ट से रिमांड ऑर्डर लेकर पुलिस ने रजोल सिंह से कई घंटों की पूछताछ की थी। पूछताछ में अहम जानकारियां मिलने के बाद पुलिस ने सुराग तलाशने शुरू किए थे। मोबाइल फोन सर्विलांस के सहारे पुलिस को अहम सुराग हाथ लगे। इसके बाद पूर्व मंत्री द्वारा कब्बाखेड़ा में बनवाए गए दिव्यानंद आश्रम में कार्यरत युवक तक पहुंच गई थी। अहम कड़ी हाथ लगने के बाद पुलिस ने गुरुवार को मंत्री द्वारा बनवाए गए आश्रम के पास खाली पड़ी जमीन पर खुदाई शुरू कराई। खाली पड़े प्लॉट में करीब सात फीट गहरा गड्ढा खोदने के बाद युवती का शव दफन मिला। यह मामला ऐसे समय पर सामने आया है जब यूपी में चुनाव की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में राजनीतिक दलों ने इस मुद्दे को जोरों शोरों से उठाना शुरू कर दिया है। यूपी के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने भी अखिलेश यादव को घेरा है। उन्होंने ट्वीट किया, अखिलेश यादव जी, सपा नेता के खेत में दलित बेटी का शव बरामद। जब बेटी की मां आपकी गाड़ी के सामने गिड़गिड़ा रही थी तो उनकी बात नहीं सुनना और सपा नेता का संरक्षण करोगे। नई सपा में सपाइयों का हर घिनौना अपराध माफ करोगे। जांच कर दोषी को दंड और पीड़ित को न्याय दिलाने में कसर नहीं छोड़ोगे। साथ ही बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख मायावती ने भी इसे बेहद गंभीर मामला बताते हुए सरकार के सख्त कार्रवाई की मांग की है। उन्होंने ट्वीट किया कि उन्नाव जिले में सपा नेता के खेत में दलित युवती को दफनाया हुआ शव बरामद होना अत्यंत दुखद और गंभीर मामला है। परिवार वाले पहले से ही उसके अपहरण व हत्या को लेकर सपा नेता पर शक कर रहे थे। राज्य सरकार पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के लिए दोषियों के खिलाफ तुरंत सख्त कानूनी कार्रवाई करे।
फिलहाल बीजेपी भी इस हत्याकांड को चुनावी मुद्दा बना सकती है। भले ही कानून व्यवस्था को लेकर बीजेपी सरकार पर भी सवाल उठेंगे, लेकिन सपा नेता की संलिप्तता होने की वजह से बीजेपी अपने उस अभियान को और तेज कर सकती है, जिसके तहत वह कह रही है कि सपा की सरकार आई तो गुंडागर्दी बढ़ जाएगी। ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए jansandesh times.